नमस्क्राइब दोस्तों स्वागत आपका यूकी जी के चैनल में आज की जो खास करंट अफेर्स है वो है आपकी नॉमबर के लास्ट वीक की जो कि आपके 24 से 30 नॉमबर के बीच पे तो आई चली जानते क्या रहा है खास इस वीक के अंदर तो जो पहला अपडेट है वो है पंदिर्वे वितायोग के अद्धिक्षपत के एनके सिंग जी की निकती की गई है और सरकार ने पंदिर्वा जो वितायोग है जो कि जनुरी से लाग होगा उसके लिए अद्धिक्षपत के लिए एनके सिंग जी की निकती की है इसे में जो वितायोग चल रहा था आपका वो चल रहा था आपका 14 वितायोग यानि कि फाइनस कमिशन और यह आपका बना था 2013 में और इसके जो गठन किया गया था जनवरी 2013 को और 2018 यानि कि 5 साल के लिए वितायोग होता है तो 14 वितायोग जो है आपका 2018 में अभी खत्म हो जाएगा मतलब 17 के अंदर 2018 से नया चलेगा तो जो अभी तक की जो इस पर चेंजिस होते हैं और जो वितायोग की रिपोर्ट होती है उसको पर जो भी कारवाई की जाती है वो करीबन जो फाइनस कमिशन की जो रिपोर्ट होती है उसके दो साल बाद उसके अमल में लाई जात की जो है टाइम डेट होती है और उसके बाद जो यह वाला जो वितायोग चले अपकर 2018 से लेके 2022 तक का सौरी 2023 तक का तो उनके उपर उसके बाद next two years में उसके उपर गठन किया जाता और उसके उपर आपका अमल में लाई जाती है चीजे हैं तो जो हमारे हैं आपके पूर यह सांसत भी रह चुके हैं N.K. S. जी और यह से पहले योजना आयोग जो कि सम्नीधी आयोग है इसको नाम बदल के नीधी आयोग कर दिया जो कि पहले Planning Commission के नाम से भी जाना जाता था साथी क्या है इसमें N.K. S. जी के उपर जो है वित आयोक के कई सारे मामले यह इनको द आएगा तो वैसे वीत आयोग है क्या विक यह एक तरीके से एक सम्वेधानिक संस्ता है जिसका गठन सम्वेधान के अनुछे दियानिक आर्टिकल 280 के तहित किया गया जो कि हर साल 5 साल के अंदर होता है तो आयोग केंद से राज्यों को मिलने वाले जितने भी अनुदान होते है नियुमों को तैय करता है कि किस तरीके से स्टेट को सेंटर से कितना फाइनस देना है या फिर जो रिमांड से और जितने भी यह फाइनस से रिलेटेट मामले होते हैं उनको पर सारी चीजों का रिपोर्ट एनलेसिस यह आयोग करता है तो बढ़ते हैं को नई गया था अमेरीका के लास वांगस में और इस प्वेदल में पहुंची थी वह थी आपकी दक्षिन अफ्रीका की जमयका और कोलंबिया के उम्मीदवार और इस पर तल्क आप कंवूर जो पर ध्भिजेता रही हैं वह हैं मिस्चलंबिया और इसके बाद जो तुसरी यूरी जीता थी वो थी Miss Jamaica चुनी गई थी तो ये आपने आपको पता ही होगा जो कि इस समय मानुशे छिला रहे उनको Miss World का आवार्ड मिला था तो उसे के साथ साथ जो Miss Universe होती है उसे थोड़ा और एक पाइदान एक लेवल और उपर होता है तो ये Miss Universe का आवार्ड जो है देय की लेवे को मिलाई जो कि साथ अफरीका की है तो एक और जो खबर वो है आपके एक रुपे के नोट के उपर जीहां एक रुपे के नोट ने पूरे कियaid हैं, और भारत में एक रुपे का जो नोट है उसने दीजौन को अपने सौआवर्र पूरे कर लिये थी 30 November 1917 को ये note release किया गया था और सबसे पहले ये भारत में सब लोगों के आम जनता के लिए आया था और ब्रिटेन के राजा जो थे जौर्ज पंचम किसमें तस्विश छपी थी तो इस note के खासियत ये है कि ये अन्य जो note होते हैं हमारे 10 के 20 रुपे के या 100 रुपे या 500 के 2000 के ये note कि भारती रिजर्व बैंक जारी करता है मगर एक मात एक रुपे का note ऐसा है जिसको भारत सरकार खुद छपाई करती इसकी और खुद ही जारी करती है और इस पर जैसे कि रिजर्व बैंक के जो गवर्नर होते हैं उनके signature नहीं होते हैं जैसे हमारे गवर्नर है जैसे हमारे गवर्नर है उर्जित पटेल जी और इसे और यह एक मात रैसा note होता है जिसका full value currency होता है और जो बाकी note होते हैं वे प्रॉमिसरी note होते हैं जिस पर आपने देखा भी होगा कि धारग को मैं 100 रुपे देने का वच्चन करता हूं इस तरह की statement छपी होती है उस note के ऊपर और एक रुपे का note जो था British सरकार के टाइम प सचीव हैं उनके हस्ताक्षर वाले note जो हैं इसे हमें तक जारी किये गए हैं और इस हमके जो हमारे वीच सचीव हैं वो हैं आपके हस्मुक आदिया और इस हमें प्रेजेंट फाइन्स सेकेटरी हैं जो अगले update है वो आपके 48 वा भारती इतिराश्ट्री फिल्म महसव के ल सब्सक्राइब के बीच में स्कायोजन किया गया था फिल्म कलाकार मिता बचन को personality of the year के प्रुस्काव के साथ यहां पे नवाजा गया और कनाड़े के मशूर फिल्मकार एटम आयो एन आगयो एन को lifetime achievement अवार्ड से भी समानित किया गया है और फ्रेंच डारेक्टर रॉबि केमपैलियो का जो ड्रामा था 120 यानि 120 BPM बीट्स पर मिंट को मिला है गोल्डन पिकॉक अवार्ड इसी में इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिवाल यानि IFFI में यहां पी जो अगले अप्टेट है वो है आपकी जिंबावे से जिंबावे के एमर्सन नांगागवा ने जो है राश्च्पती की सपत लिये और जिंबावे के राश्च्पती की रूप में एमर्सन नागावा ने 25 नांबर को सपत ली थी इससे पहले जिंबावे के राश्च्पती रावट मुगावे मुगाबे ने 22 नॉमबर को अपने पर सिस्थिफा दे दिया था और यह जो है कि यह बात मानी गई थी कि राश्पती मुगाबे जो नजर बन कर दिये गए थे और वहां की जो सत्ता है वहां की सेना ने ले ली थी क्योंकि 1980 में बिटेन से अपनी स्वतनता से लेकर अब तक रॉबर्ट मुगाबे जो हैं इसी जिंबावे का नेतरित्व कर रहे थे और उनकी उमर इस समय जो है 93 साल याने की 93 यर्स के वो हो चुके हैं और उसके बाद क्या चाहते थे कि वो अपने ही किसी वारिस को अपने ही किसी फैमिली से ऑगे राश्ट पत के लिए रखना चाहते थे लेकिन जो बात वहां के सत्ता थी और जो वहां के आर्मी थी वहां के लोग इस बात को पसंद नहीं कर रहे थे और वो चाहते थे कि कोई नय वहाँ पर आये और उन्होंने अपनी पत्नी ग्रेस को भी इस पर आगे किया था कि वह इलेक्शन रड़े या फिर वहाँ के नहीं आपके राश्च्पती पत के लिए खड़े हो लेकिन जो कि वहाँ के समय हमारे नांगागवा हैं इन्होंने जो की और उनको फाइनली जो राश्च्पती बनाया और उसके बाद से मुगावे को उनको ब्रखास कर दे गया उनके अपने पत्से कुछ बात करते हैं राश्च्ट घटना कर्म की जो कि नैशनल करेंट अफेस से जुड़ी वी है और छे संस्थानों के लिए दो उपे की परियुजनाओं को मंजूरी दी है इन संस्थानों में IIT मुंबई दिली मदरास खड़कपूर और कानपूर के अलावा सुरत कला स्थित NIT को भी सामिल किया है हैफा ने सरकार द्वारा पहले से दिये गए अनुदान के अलावा या धनरासे सुकृत की है और इस य परियों पर रहते हैं जो इस पर लोगे मिलता था तो यह जो है एक दो धन उप्लवत कराने के लिए एक संस्थान बनाया गया प्रदान मत्रेन नरिंद मोधी जी न just और इससे क्या होगे संस्थाने में जो की शूत कारे उसको बढ़ावा देनी के लिए एक अतिरिक्त वित्तिसायता करवाने के लिए इसका उद्धेश ये था जिसको गठन किया गया था पिछले साल सितंबर 2017 में जो यहां पर नेक्स्ट अपडेट है वो है सिंगापूर और भारत की बीच में सुरुक्षा उद्ध्युक में की सहमती सुरुक्षा सहमती बढ़ाने के लिए सिर्फ इसका एकी मोटिव है कि आतंगवाद के खत्र को मिलकर जो है दोनों देश मिलें और आतंगवाद से लिने और माले जाएगा कहीं भी दोनों देशों के बीच पर कुछ पर ऐसी कोई सिक्रेट इंफॉर्मेशन है या भी कोई ऐसी चीज है उस पर जो एकीद में एक्षेंज किया जाएगा और साती जो कि भारते नौसानिक जहाज है वो भी और जो भी हमारे जहाज बगेर हैं और इ एक इक्समारी ट्रीट एक्सेस जिसको किया गया है दूड़नतीस नौमबर को जैपूर में और इस पर ब्रिटन की जो सेना थे यहना की सियना के करीबन सौ से ज़्यादा जो भी टेस वो थे आपके सैनिक थे उनके साथ भारते सेना का जो अभ्यास किया गया है तो कोशन च एक सरा जाता है कि अज्ञे वार्यूस 27 कि इन दो दिसों के बीच की गई है और वैसे इसका फायदा यह होता है कि जो भी military exercise की जाती है इस एक दुसरी की जो पावार उसको जाना जाता है और किस तरीकी से काम करने का तरीका उसको भी जाना जाता है और इससे क्या कि कॉडिनीशन होता है दोनों मिलेटी के बीच पे सपोस कीजिए अगर कभी कोई दोनों दिसों को साथ मिलके लड़ना पड़ा तो उनको काफी प्रॉबलम नहीं होगे एक दिसों को समझने के लिए और उस तरीक से कॉडिनेट करेंगे कभी भी किसी आपदा से निवटने के ल से लिए यो आपको बता दूँ कि जो हमारा ये विदी दिवस यानि कि सम्वीधान दिवस ये मनाया जाता है हर साल 26 नॉवंबर को और 26 नॉवंबर को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 26 नॉवंबर को दिन यानि कि आजी के दिन 1949 को जो कि इसको एक सभा थी उसने इसको एडॉप्ट किया था 26 नॉवंबर और इसको लागो किया गया था पुरे भारतवस में 26 जनॉवरी 1950 को तो 2015 से को जो है इस बात का जो कॉस्टिटिशन ने इक नॉटिफिक्शन निकाला था जिस पर ये बोला गया था कि आप से 26 नॉवंबर को जो राश्ट्री विधी दिवस यानि कि समवीधान दिवस पुरे रूप से मनाया जाएगा और इसका जो डेट है इसुइंग डेट जो है वह आपकी बीस नॉवंबर 2015 तो बातचीत करते हैं कुछ अनतरास्ट्रे घटना कर्म की आंकसांसुची का फ्रीडम ऑफ ऑक्सवर्ड सम्मान वापस ले लिया गया है और ऑक्सवर्ड सीटी कांसल ने 28 नॉवंबर को मैनमार के मानवधिकार वादी नेता और स्टेट कांसलर आंकसांसुची को से इनका ये फ्रीडम ऑफ ऑक्सवर्ड सम्मान वापस ले लिया है ये सम्मान उन्हें 1907 में मिला था बहराल उन्हें करीबन 15 वर्ष का जो है और जाता इंतचार करना पड़ा था क्योंकि नजर बंद थी और 2015 में उन्होंने इस अवर्ड को विक्तिगत तोर पे घरंड किया था मग फैसर की वज़ा से तो इस वज़ा से उनसे ये अवर्ड वापस लिया गया है और एक और जो खास बात है चलते चलते हुए आपके बंगलादेश रैफल्स के एक सुनचालिस कर्मियों की मौत की सजा बरकारा रखी है और रोहां गया मामले में मैंनमार बंगलादेश की बीच पे समझाता अब हो चुका है कि जो बंगलादेश में जो सरनाती रिफ्यूजी आयते मैंनमार अब उनको वापस ले लेगा अपने देश में तो फिलाल की जो अपडेट थी वह आज इतनी ही थी मैं को इसका पार्टू के साथ आओंगा क्योंकि इस पर कई सारी चीजे हमने कवर नहीं किये जैसे की स्पोर्स की और कुछ मिसलीनियस चीज तो बने रही है मेरे साथ इसी वीडियो में लेकर आओंगा जिस पर आपकी घटना कर्म हो झाल